दोस्तों, मैं फिर से तैयार हूँ मेरे नए वीडियो के साथ। मैं आपको अलग-अलग परम्यूटेशन और कॉम्बिनेशन मूलांक और भाग्यांक के बता रहा हूँ। इससे पहले हमने देखा अगर किसी का मूलांक एक है और भाग्यांक एक से नौ है तो वो इंसान कैसे होते हैं। जनरली एक मूलांक आने के कारण आपके ऑलरेडी नसीब अच्छे चलने लगते हैं और उसके साथ फिर अच्छे अच्छे कॉम्बिनेशन हो तो अगर आपने गौर से देखा होगा तो एक से नौ तक के मैक्सिमम कॉम्बिनेशन उसमें अच्छे थे, एक दो छोड़ दे तो। फिर हमने दो से स्टार्ट की, दो के सारे कॉम्बिनेशन देखे, दो एक, दो दो, दो तीन, दो चार। अब आज का जो वीडियो वीडियो है दोस्तों, मूलांक तीन और भाग्यांक एक से लेके नौ तक कोई भी, यानी क्या, कोई भी इंसान जिनकी जन्म तारीख तीन, बारह, इक्कीस या तीस है किसी भी साल किसी भी महीने की, तो उसका मूलांक हो गया तीन। और उसकी पूरी डेट ऑफ बर्थ लिखने के बाद उसकी जो टोटल होती है उसको हम बोलते हैं भाग्यांक। उनकी भी टोटल मिनिमाइज करके कुछ भी आ जाए, मिनिमाइज करने के बाद एक से नौ में से कुछ भी आएगा तो उनके बारे में हम बात करेंगे। बेसिक फिर से बताता हूँ कि तीन यानी गुरु का अंक है, काफ़ी प्रतिष्ठा देने वाला अंक, जीवन में सक्सेस देने वाला अंक। बहुत से लोग इसमें जो होते हैं वो काफ़ी बुद्धिमान होते हैं, उनको एक, उनके पीछे एक शक्ति काम करते रहती है और वो जीवन में काफ़ी सफल बनते हैं। कुछ लोग ऐसे पाए गए हैं कि जिनका मूलांक तीन होने के बाद भी जीवन में असफल है, तो उनकी बहुत सी चीज़ें देखनी ज़रूरी है। उनका नाम देखना होता है, नाम की स्पेलिंग, उनके पूरी डेट ऑफ बर्थ लिख के हमको लोशो ग्रिड बनाना होता है, उसमें क्या मिसिंग है, करंट ईयर उनके लिए कैसा है, ये भी देखना पड़ता है। पर इन जनरल तीन नंबर भी काफ़ी सफल माना जाता है। तो आज हम देखेंगे, और जहाँ जहाँ मेरे पास जितना मुझे समय मिला है गूगल पे से मैंने कुछ सफल व्यक्तियों के भी कॉम्बिनेशन निकाले हैं, वो भी मैं बताऊंगा। तो सबसे पहले बात करेंगे जिसका मूलांक तीन है, सबके मूलांक तीन ही रहेंगे और भाग्यांक एक है। तो दोस्तों ये कैसा संयोग हो गया, गुरु और सूर्य दोनों भी टॉप के ग्रह हैं, तो इनका लाइफ कैसे रहेगा, टू मच ऑफ सक्सेस। तो इनके जीवन में हमेशा इनको जो सक्सेस मिलेगा वो मल्टीप्लाइंग इफेक्ट में मिलेगा। दूसरा, ये टीचिंग फील्ड में जा सकते हैं, ये स्पोर्ट्स में जाना चाहे तो भी बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल होंगे। कंप्यूटर टेक्नोलॉजी से रिलेटेड किस में जाना चाहे तो ये भी उसमें सक्सेसफुल हो सकते हैं। आ, इनकी जो निर्णय क्षमता है वो बहुत अच्छी होती है, लेकिन इन्होंने सिर्फ ध्यान रखने का कि वो करेक्ट टाइम पे उसका यूज़ करें तो इनका जीवन बहुत ज़्यादा सफल हो सकता है। इनमें से कुछ लोग ऐसे पाए गए कि इन्होंने दूसरों के निर्णय पर निर्भर रख के अगर इन्होंने जीवन में निर्णय ले हो लिए हो तो इनका सक्सेस उतना नहीं है। तो इन्होंने सही समय पे सही निर्णय लेना चाहिए तो इनका जीवन काफ़ी सक्सेसफुल होता है। गिव अप कहीं पे भी नहीं करना है ज़िंदगी में। हमेशा इन्होंने बहुत ज़्यादा इससे मीन्स लड़ना चाहिए। मैं ग्राफोलॉजिस्ट भी हूँ तो इनको एक सलाह दूंगा, ये जब अल्फ़ाबेट टी निकालते हैं स्मॉल टी, तो उसका जो ऊपर का दांडा रहता है उसको हम क्रॉस बार बोलते हैं, वो इनका थोड़ा सा बड़ा होना चाहिए, तो ये जीवन में गिव अप नहीं करेंगे और ये बहुत ज़्यादा आगे बढ़ेंगे। इस डेट का अगर आपको एग्जाम्पल चाहिए, हरभजन सिंह है जिन्होंने क्रिकेट में बहुत नाम किया था, लेकिन जब तक वो कंसिस्टेंट रहे उनका नाम होते रहा। जहाँ पे इन्होंने गिव अप कर दिया वो इंडिया की टीम से बाहर हो गए। और एक एग्जाम्पल है हेनरी फोर्ड है, जिनका बहुत बड़ा नाम है, तो वो भी इस मूलांक और भाग्यांक में आते हैं। उनकी डेट ऑफ बर्थ आप गूगल करके देख सकते हो। देन सेकंड है तीन और दो। तीन नंबर गुरु का, दो नंबर चंद्र का। चंद्र किसका कारक है? मन का कारक है। तो इमेजिन करो जिनकी कल्पना शक्ति अति विशाल है वो दो नंबर, और जिनकी बुद्धि अति विशाल है वो तीन नंबर। तो ये लोग जनरली बहुत बड़े बनेंगे। जनरली ये लोग राजनीति में बहुत ऊपर जाते हैं। इनका दिमाग, इनकी बुद्धि इतनी ज़्यादा चेंज फास्ट भागती है, जितना आप सोच सकते हो उससे कहीं आगे का ये लोग सोचते हैं। तो ये लोग भी एजुकेशन फील्ड में जा सकते हैं और मेनली जल तत्व रहने के कारण पानी से रिलेटेड कोई भी बिजनेस करेंगे तो इनको बहुत फ़ायदा होगा। आ, उसके साथ साथ उसका व्यवसाय, नौकरी, उसमें बहुत ज़्यादा इनको सफलता मिलेगी। दो आने करें इनकी कल्पना शक्ति बहुत बहुत ज़्यादा होती है, बहुत ऊंचे लेवल की होती है। ये लोगों को विजनरी कहा जाता है। ये लोग आज से दस साल बाद की दुनिया अभी देखना स्टार्ट कर देते हैं। इसका बेस्ट एग्जाम्पल हमारे भारत के बहुत बड़े राजनेता श्री शरद पवार है, जो तीन और दो नंबर को मैच करते हैं। तो this is one of the example. तो ये लोग अपनी कल्पना शक्ति से बहुत ज़्यादा जीवन में सक्सेसफुल होते हैं। देन तीसरा आता है तीन और तीन, डबल थ्री, यानी दो दो बार गुरु, तो कितना बड़ा कॉम्बिनेशन हो गया। तो ये लोग कैसे रहेंगे? बहुत ज़्यादा इनको सक्सेस मिलेगा ज़िंदगी में। दो बार तीन यानी too much success in the life. Again ये इंजीनियरिंग में जा सकते हैं, हीलिंग वगैरह ऐसी विद्या में जा सकते हैं। टीचिंग करियर इनके लिए अच्छा है, या खुद का कॉलेज स्कूल भी खोले तो ये सक्सेसफुल रहेंगे। कोई भी चीज़ जो एंसिलरी एक्टिविटी है एजुकेशन से या खुद की एजुकेशन एक्टिविटी है, तो उनमें इनको बहुत ज़्यादा सक्सेस मिलेगा। आ, सबसे मेन जो है कला क्षेत्र में जा सकते हैं और कोई भी जहाँ पे कंसल्टेंसी टाइप काम है, जहाँ पे बुद्धि का काम है, उसमें भी ये लोग जा सकते हैं। आ, सबसे मेन इन्होंने एक ही करना चाहिए कि इनका जो बिहेवियर है वो हमेशा एकदम काम और सामने वाले को समझ के लिए ऐसा रखना चाहिए। ये बहुत बार खुद को ज़्यादा बुद्धिमान समझने के चक्कर में लोगों का दिल तोड़ सकते हैं। तो ऐसे लोग हैं तीन और तीन वाले। आ, इसके भी कोई एग्जाम्पल आप देख सकते हो, लेकिन ये बुद्धिमान काफ़ी होते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों तीन और चार। अब क्या हो गया प्रॉब्लम, चार आ गया राहु, तीन गुरु। तो जनरली मेरे हिसाब से ये क्रॉस कॉम्बिनेशन है, क्योंकि राहु जो है वो गुरु का शत्रु माना जाता है। तो ये लोग जो है कभी-कभी इनको बहुत ज़्यादा ईगो होता है और उनके कारण इनके जीवन में प्रॉब्लम आ सकते हैं। शिक्षा अगेन जितने भी गुरु के लोग हैं उनको टीचिंग करियर में तो जाने वो कर ही सकते हैं एजुकेशन से रिलेटेड। ये लोग डॉक्टर भी बहुत अच्छे बनेंगे, सर्जन बनते हैं मेनली, उसके बाद इंजीनियरिंग में जा सकते हैं। मीडिया भी इनके लिए बहुत ज़्यादा सफलता ला सकता है, तीन और चार का कॉम्बिनेशन। और इनका जो है अहंकारी स्वभाव बढ़ते जाता है, इनको सफलता अगर ज़्यादा मिलती है तो ये अहंकारी बनते जाते हैं। इसका एक एग्जाम्पल है रानी मुखर्जी, उनका डेट ऑफ बर्थ है। देन उसके बाद भी आ, लेकिन आ, अगर ये अहंकारी ना बने, ऐसा भी एक एग्जाम्पल है जिन्होंने दुनिया को बहुत ज़्यादा ज्ञान दिया, स्वामी विवेकानंद का भी ये कॉम्बिनेशन था, तो उनको हम अहंकारी नहीं बोल सकते। तो अगर इन लोगों ने अपना अहंकार बाजू में रखा तो ये जीवन में बहुत ज़्यादा सफल रहेंगे। लेकिन इनका जो सफलता का पैच है या इनका जो उम्र का ये है, हमने विवेकानंद का देखा या रानी मुखर्जी का देखा, तो ये एक लिमिटेड एक्सटेंट तक होता है या तो कुछ कारण जवाबदार हो सकते हैं, तो इन्होंने वो चीज़ें ध्यान में रखनी है। अब और एक अच्छा कॉम्बिनेशन आ रहा है तीन और पाँच। दोस्तों तीन गुरु और पाँच बुध, दोनों बुद्धि के देवता, आपको कम्युनिकेशन सिखाता है पाँच नंबर और तीन नंबर सिखाता है आपकी बुद्धि, तो दोनों के मिलके कितना भारी कॉम्बिनेशन होगा, कितना ज़्यादा सक्सेस मिलेगा आप सोच सकते हो। आ, इनको बहुत ज़्यादा लाइफ में जो है सक्सेस मिलता है, लेकिन इन्होंने उसकी प्लानिंग करनी चाहिए। विदाउट प्लानिंग अगर ये जीवन में कुछ भी करने जाएंगे तो चाहिए उतना इनको सक्सेस नहीं मिलेगा। इनका काफ़ी, अगर ये इसमें जाते हैं पॉलिटिक्स में तो इनको काफ़ी सक्सेस मिलेगा। तीन और पाँच ये दोनों गुण पॉलिटिक्स के लिए बहुत अच्छे समझे जाते हैं। और इन्होंने लास्ट तक जीवन में गिव अप नहीं करना चाहिए। अगर ये जहाँ पे गिव अप करेंगे ये उस दिन खत्म हो जाएंगे। आपको मैं एक सिंपल एग्जांपल देता हूँ, आप कभी रोहित शर्मा की बैटिंग वॉच कीजिए। He is in fact I can say is one of the best, means Kohli से भी ज़्यादा टैलेंटेड बल्लेबाज, सचिन तेंदुलकर से भी ज़्यादा टैलेंटेड बल्लेबाज रोहित शर्मा है। उसके पास जो शॉट्स है वो वर्ल्ड में किसी प्लेयर के पास नहीं है। लेकिन आप जब जब देखोगे कि उसने गिव अप किया, हलगर्जीपना किया, गलती किया कि वो आउट हो जाता है। तो तीन और पाँच का कॉम्बिनेशन रोहित शर्मा में, वो आज हर हर इसमें क्रिकेट में आगे जा सकते हैं, लेकिन इनका एक ही होता है कि ये लोग गिव अप जल्दी कर देते हैं। अगर ये गिव अप नहीं करेंगे, खुद को दृढ़ निश्चय के साथ उतरेंगे, तो जीवन में इनके लिए हर ऊंचाइयाँ पॉसिबल है। इसका और एक एग्जाम्पल होमी जहांगीर बाबा भी थे जो इस number पे आते हैं। अब देखते हैं हम तीन और छः। तीन और छः के कॉम्बिनेशन में जनरली अपोजिट बोला जाता है। छः यानी शुक्र और तीन यानी गुरु। शुक्र दैत्यों के देव और गुरु गुरु भगवान के देव। तो इनका जो कॉम्बिनेशन है, जनरली इनकी जो मानसिकता होती है वो हमेशा दो विचारों वाली होती है। ये हमेशा कंफ्यूज होते हैं माइंड और हार्ट में, मीन्स दिमाग में एक चलता रहता है, मन एक बोलते रहता है। आ, इसके बाद इनका इनका जो जीवन होता है इसमें बहुत सारा स्ट्रगल होता है। ये जब भी बड़े बनेंगे तो स्ट्रगल से बड़े बनेंगे। इसके बाद इन्होंने ज़िंदगी में एक चीज़ ठान के रखनी चाहिए, लॉटरी, जुआ, इनसे इनको कभी पैसा नहीं मिलेगा। ये जब तक हार्ड वर्क नहीं करेंगे जीवन में तब तक इनको कुछ भी मिलने वाला नहीं है। देन इन्होंने अपने रिलेटिव्स को कभी भी उधार पैसा नहीं देना है, उनके साथ व्यवहार नहीं करना है, उन पर डिपेंड नहीं रहना है, अदरवाइज इनका उसमें नुकसान होगा। ऐसे हमेशा ही होगा, मैं कोई भगवान नहीं हूँ, लेकिन जो चीज़ें अनुभव से देखी है अभी तक वो मैं आपको बता रहा हूँ। उसके बाद आ, मैं हर एक number के बारे में यही बोलता हूँ कि numerology सत्तर पचहत्तर टक्का काम करती है, तीस टक्का आपके कर्म होते हैं। तो मैंने ये जो चीज़ें बोलती है आपको गाइडलाइन है, इसके विपरीत भी आपका जीवन हो सकता है, इससे अच्छा भी और इससे खराब। तो आपके कर्म बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पर एक हिंट मैं दे रहा हूँ जिससे आपका जीवन और अच्छा बन सकता है। और नेक्स्ट आते हैं दोस्तों तीन और सात, तीन गुरु और सात केतु। केतु एक्चुअली वापस मन का कारक होता है, चंद्र का निगेटिव number हम केतु बोलते हैं हमारे इंडियन एस्ट्रोलॉजी के हिसाब से। तो दोनों भी जो है, एक दोनों भी बुद्धि के कारक, एक मन का, एक मन का कारक है और एक बुद्धि का कारक है, तो दोनों का कॉम्बिनेशन, ये लोग डॉक्टर, इंजीनियर, रिसर्च, बड़े ज्योतिष वगैरह, इन लोगों का ये कॉम्बिनेशन होता है। इसके बाद बहुत बड़े बड़े आईपीएस, आईएएस अधिकारी जो है गवर्नमेंट में टॉप पोस्ट पे जो अपने ये बैठते हैं सारे ऑफिसर्स, इनका ये कॉम्बिनेशन होता है। देन इनका जो है, इनका नॉलेज और उनकी कृतिशीलता मीन्स इनका प्लानिंग और एग्जीक्यूशन इतना ज़बरदस्त होता है, उस बेस पे ये जीवन में बहुत ज़्यादा सफल होते हैं। आ, इनके एग्जाम्पल अगर विंस्टन चर्चिल है इस number पे पैदा हुए, Queen Elizabeth, means by birth ये कुछ तो लेके आते हैं खुद के लिए, उनके कारण इनका नसीब चलना चालू हो जाता है। फिर है दोस्तों तीन और आठ, इसका और आपको एग्जाम्पल बहुत सारे आप दे सकते हैं। करुणानिधि जो थे तीन और सात, उनकी डेट ऑफ बर्थ तीन छः उन्नीस सौ चौबीस थी। उस इंसान के अंदर इतनी कला थी, वो मूवी में थे, उनका साहित्यिक थे, वो गाने लिखते थे, वो बहुत बड़े राजकारणी थे, उम्र में जो जो कमाया सब कुछ किया। करुणानिधि के उतना सफल व्यक्तित्व कोई नहीं था। तो that is the example of three and seven. तीन और आठ की अगर मैं बात करूं अपने जो अलेक्जेंडर बेल जो साइंटिस्ट होके गए वो इस कॉम्बिनेशन के हैं, देन विवेक ओबेरॉय इस कॉम्बिनेशन के हैं। तो जनरली तीन और आठ कॉम्बिनेशन में बहुत ज़्यादा स्ट्रगल होता है। देखते हैं उसमें क्या है। इनको जब तक आप देखिए, जहां पे भी आठ नंबर का कॉम्बिनेशन आएगा, दो आठ होगा, एक आठ होगा, तीन आठ, चार आठ, वहां पे आपको संघर्ष है ही जीवन में। जब तक आपको बैठे बिठाए चीजें मिलने वाली नहीं। अब यह आपको पता चल गया तो आप इस वीडियो का क्या फायदा कर, भाई अपने को ये नंबर भगवान ने दे दिया है, अब क्या मेरे हाथ में है, तो संघर्ष करना तो करो, लड़ो और आगे बढ़ो। मैं ऐसे नहीं बोल रहा हूँ कि आप असफल हो गए, खाली इतना बोल रहा हूँ कि आपको मेहनत करनी पड़ेगी। तीन और आठ, अपनी क्षमताओं का अगर योग्य उपयोग योग्य समय पे किया तो आप सक्सेसफुल हो गए, लेकिन ये लोग उसी समय गिव अप कर देते हैं। That is one of the reason of their failure. इनके पास सबसे अच्छी चीज़ होती है कि लोगों से काम कैसे निकालना इनको सबसे अच्छा पता है। तो ऐसे नंबर के अगर आपके मैनेजर है और वो हार्ड वर्कर है तो वो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देगा। आ, ये लोग बहुत ज़्यादा बोल बच्चन होते हैं, तो इनके कारण ये किसी भी मार्केटिंग का काम है, इंश्योरेंस वगैरह, इसमें बहुत ज़्यादा आगे जा सकते हैं। अब आ गया हूँ मैं लास्ट कॉम्बिनेशन पे, तीन और नौ। तीन नंबर किसका है? गुरु का। मंगल नौ किसका है? मंगल यानी पराक्रम। तो तीन और नौ के लोग कैसे होंगे देखिए, इसमें जो तीन और नौ जो है ये जनरली वास्तुशास्त्र, ज्योतिष, समाज कल्याण, सोशल काम वगैरह इनको करने की बहुत इच्छा होती है। जनता से जुड़े रहेंगे, हमेशा सबका अच्छा करने के सोचेंगे। इनको आ, इन्होंने इनको बहुत बार ऐसे लगता है कि इन्होंने पॉलिटिक्स में जाना चाहिए। अगर ये पॉलिटिक्स में जाएंगे तो थोड़े टाइम के लिए सक्सेसफुल होंगे, लेकिन आगे इनको पॉलिटिक्स नहीं सहन होगा। बेनजीर भुट्टो इस कॉम्बिनेशन में थे, अच्छे पोस्ट पे गए, लेकिन जीवन का अंत कैसे हुआ हमको पता है। देन ये बहुत ज़्यादा आक्रामक होते हैं, उसके कारण इनके नुकसान होते हैं, तो इन्होंने संयम रखना बहुत ज़्यादा जरूरी है। और मेनली आध्यात्मिक क्षेत्र में अगर ये जाए तो उसमें बहुत बड़ा नाम इनका होता है। तो ये है तीन और नौ का कॉम्बिनेशन। तो दोस्तों ये थे सारे भाग्यांक तीन और मूलांक एक से, सॉरी मूलांक तीन और भाग्यांक एक से लेके नौ। अगला वीडियो हम देखेंगे फिर चार का, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, और देन उसके आगे जो मैंने और एक सीरीज स्टार्ट की है, आपको जब भी टाइम मिलता है तो ज़रूर देखिए कि आपका नाम किस अल्फ़ाबेट से स्टार्ट होता है, आपके नाम की न्यूमेरिकल वैल्यू क्या है, वो बहुत ज़्यादा आपके सक्सेस में इंपॉर्टेंट है। वो भी वीडियो देखिए, उसकी भी सीरीज चल रही है। इस लॉकडाउन के पीरियड में जितना मुझे नॉलेज है, जितनी किताबें मेरे पास है, जितना मेरे गुरुओं ने मुझे सिखाया है, सब मैं आपको देने की कोशिश कर रहा हूँ। पर्पज़ सिर्फ इतना है कि ये जो एक साइंस है जो सत्तर अस्सी टक्के कहीं कहीं केस में हंड्रेड परसेंट तक बराबर आता है, उसका हम अपने जीवन में उपयोग करें और हम और हमारी फैमिली के जो प्रेजेंट सिचुएशन है उसको और सुधारें। तब तक के लिए धन्यवाद।